नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। देश की महिलाओं के लिए राखी से पहले देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने बड़ा तोहफा दे दिया है। जहां एक तरफ राखी है तो वहीं दूसरी तरफ आम चुनाव भी होने को है। तो कहीं ये लोकसभा चुनाव से पहले एक दाव तो नहीं, या प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से देश की महिलाओं के लिए, अपनी बहनों के लिए ये बड़ा तोहफा तो नहीं। दरअसल एलपीजी सिलेंडरों की कीमत में दो सौ रुपये की कटौती की गई है, यानी घरेलू सिलेंडरों की कीमतों में दो सौ रुपये की कटौती की गई है। और साथ ही साथ बता दें कि जो उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं उन्हें अब दुगना लाभ मिलने वाला है। केंद्र सरकार ने घरेलू gas cylinder के दामों में दो सौ रुपये की कटौती की है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने मंगलवार को केंद्र कैबिनेट की बैठक के बाद इसकी जानकारी दी है। जहां एक ओर आम उपभोक्ताओं के लिए रसोई गैस की कीमतों में प्रति सिलेंडर दो सौ रुपए की कटौती की गई है, तो वहीं उज्ज्वला योजना पर भी बड़ी राहत दी गई है। ये उज्ज्वला योजना वाले सिलेंडरों के दाम में चार सौ रुपए की कमी की गई है। उज्ज्वला योजना के तहत अब तक देश में नौ दशमलव पाँच करोड़ से ज्यादा कनेक्शन दिए जा चुके हैं। इस स्कीम को एक मई दो हज़ार सोलह को लॉन्च किया गया था। अनुराग ठाकुर ने बताया कि मंत्रिमंडल के इस फैसले के बाद उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को अब कुल चार सौ रुपए की सब्सिडी मिलेगी। बता दें कि उज्ज्वला योजना के तहत लाभार्थियों को पहले से ही दो सौ रुपए की सब्सिडी मिलती है। उज्ज्वला योजना के तहत अब तक नौ करोड़ साठ लाख परिवार को गैस कनेक्शन दिए जा चुके हैं। केंद्र सरकार के इस निर्णय को अगले साल के लोकसभा चुनाव के पहले भी एक बड़े तो एक बड़े दाव के तौर पर भी देखा जा रहा है। बता दें कि इकतीस तारीख को पूरा देश जो है वो रक्षाबंधन मना रहा है, यानी राखी जो है वो सेलिब्रेट की जाएगी। तो राखी से पहले रक्षाबंधन, भाई और बहन के इस पवित्र त्योहार से पहले देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने अपने देश की महिलाओं के लिए यानी अपनी बहनों के लिए बड़ा तोहफा दे दिया है। और साथ ही साथ ये भी मानना है, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि कहीं साल दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले ये बड़ा दाव तो नहीं जो बीजेपी की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से खेल दिया गया है। यानी देखिए, एलपीजी के दामों पर, घरेलू गैस की कीमतों पर दो सौ रुपए की कटौती की गई है, जिसमें खासकर जो उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं उन्हें तो अब चार सौ रुपए की सब्सिडी मिलेगी। पहले तो उन्हें दो सौ रुपए की सब्सिडी मिलती थी, अब जो दो सौ रुपए की कीमतों में दो सौ रुपए की कटौती की गई है, इसे उन्हें चार सौ रुपए की जो सब्सिडी है वो मिलने वाली है। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही और वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News4Nation।